himachal pradesh में अब भी बर्फबारी हो रही है, जमकर ठंड पड़ रही है, लेकिन हिमाचल की सर्दी में सियासत की प्रचंड गर्मी कहर बरपा रही है। उत्तर भारत में कांग्रेस की एकमात्र सरकार से संकट के बादल फिलहाल टल गए हैं। sukhwinder singh sukhu हिमाचल के सीएम बने हुए हैं। पिछले 15 दिन में कांग्रेस ने दो बड़े विकेट बचाए हैं। मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री Kamalnath को बीजेपी में जाने से रोक लिया और अब हिमाचल की सरकार बचा ली है। नमस्कार, SIYASI NUKTA WITH MUKTA में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं मुक्ता सिंह। अपने खास शो में आज हम कांग्रेस के डिफेंस मैकेनिज्म और बीजेपी की आक्रामक बल्लेबाजी की पड़ताल करते हैं। लोकसभा चुनाव के पहले देश में बीजेपी की सुनामी चल रही है। विपक्ष के मुख्यमंत्रियों, पूर्व मुख्यमंत्रियों, मंत्रियों, सांसदों और विधायकों पर बीजेपी की निगाहें हैं। पिछले एक महीने में ऐसे कई सम्मानीय बीजेपी में जाकर परम सम्मानीय बन चुके हैं। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री अशोक चौहान एनडीए का दामन थाम चुके हैं। लेकिन ऐसी भगदड़ में हिमाचल के मुख्यमंत्री sukhwinder singh sukhu ने अपनी सरकार बचा ली है। अब सुक्खू का दावा है कि पूरे 5 साल हिमाचल में कांग्रेस की सरकार चलेगी।
All is well. This government will stay for 5 years. We all are well. All issues have been sorted out. We have worked out. We all are going, sitting there. We have heard, we are hearing all MLAs. Udaji is speaking, everybody is speaking. There is no problem in the government.
देखिए, ना तो मैंने इससे किसी ने इस्तीफा मांगा, ना ही मैंने कोई पेशकश की। पहले राजनीतिक दबाव लोग बनाते हैं, उन षड्यंत्रों का भी हम आने वाले समय में पर्दाफाश करेंगे। हम लोग कांग्रेस पार्टी को मजबूती से मजबूत कर रहे हैं और निश्चित तौर पर 5 साल कांग्रेस पार्टी की सरकार चलेगी, इसमें कोई दो राय नहीं।
himachal pradesh में कांग्रेस की सरकार है। कांग्रेस के पास 40 विधायक हैं, बीजेपी के पास 25 विधायक हैं, 3 विधायक निर्दलीय हैं, यानी कुल 68 विधायक। पिछले हफ्ते तक इसमें कोई दिक्कत नहीं थी, कांग्रेस की सरकार मजे में चल रही थी। इसी बीच आ गया राज्यसभा चुनाव। राज्यसभा चुनाव में अपने अपने उम्मीदवार जिताने के लिए बीजेपी और कांग्रेस ने अपने सभी घोड़े खोल दिए। कांग्रेस की तरफ से उम्मीदवार अभिषेक मनु सिंघवी थे और बीजेपी की तरफ से उम्मीदवार हर्ष महाजन। हर्ष महाजन 2022 में कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में शामिल हुए थे। 2022 के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस की जीत के बाद महाजन भी सीएम उम्मीदवार थे, लेकिन आला कमान ने सुक्खू को सीएम बनाया तो महाजन ने कांग्रेस छोड़ बीजेपी ज्वाइन कर ली। मंगलवार को जब राज्यसभा चुनाव के लिए वोटिंग हुई तो खेल हो गया। सीएम sukhwinder singh sukhu मीडिया के सामने दावे कर रहे थे कि उनका कोई विधायक नहीं साथ छोड़ेगा, नहीं बिकेगा, सभी 40 के 40 विधायक हमारे साथ हैं और जीत हमारी होगी। लेकिन राज्यसभा चुनाव में जमकर क्रॉस वोटिंग हुई। कांग्रेस के अभिषेक मनु सिंघवी और बीजेपी के हर्ष महाजन को 34-34 यानी बराबर वोट मिले। ड्रॉ होने पर पर्ची निकाली गई तो अभिषेक मनु सिंघवी हार गए।
सबसे पहले उससे पहले मैं माननीय हर्ष महाजन जी को तहे दिल से धन्यवाद, तहे दिल से बधाई देना चाहता हूँ। वो जीते हैं और उनका हक बनता है बधाई प्रदान करने का। एक बात ज़रूर मैं कहूँगा, उनकी पार्टी को अपनी गिरेबान में देख के सोचें, जब भी कोई पार्टी 25 और 43 के आंकड़े या इक्वेशन में 25 वाली पार्टी 43 वाले के विरुद्ध उम्मीदवार खड़ा करती है तो उसका एक, सिर्फ एक और एक ही संदेश हो सकता है। और मैं हर्ष महाजन जी की बात नहीं कर रहा हूं, मैं इस चुनाव की बात नहीं कर रहा हूं, मैं एक सिद्धांत की बात कर रहा हूं। वो संदेश है कि हम बेशर्मी से वो करेंगे जो कानून में अनुमति जिसकी नहीं है।
हिमाचल के सीएम sukhwinder singh sukhu और उनकी सरकार को इस बात का अंदेशा था कि राज्यसभा चुनाव में क्रॉस वोटिंग हो सकती है। हिमाचल सरकार में मंत्री विक्रमादित्य सिंह और हिमाचल की प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष उनकी मां प्रतिभा सिंह ने क्रॉस वोटिंग की आशंकाओं पर बात भी की थी, लेकिन इनको दरकिनार कर दिया गया। कांग्रेस के आलाकमान को भी अंदर खाने से क्रॉस वोटिंग की आशंका थी। खबरें तो ये भी है कि सोनिया गांधी को पहले himachal pradesh से ही राज्यसभा में भेजे जाने का प्रस्ताव किया गया था, लेकिन इसी आशंका के डर से उन्हें राजस्थान से राज्यसभा में भेजा गया। आंकड़ों से पता चला कि हिमाचल में सत्तारूढ़ कांग्रेस के 6 विधायकों ने क्रॉस वोटिंग की। उन्हें अब सदन की सदस्यता से अयोग्य करार दिया गया है।
I have announced the judgment and all those 6 MLAs, they have disqualified. They will not be a, they ceases to be a member of Himachal Pradesh Legislative Assembly. उनके वकीलों को और सत्ता पक्ष यानी पिटिशनर के जो वकील थे, दोनों वकीलों को पर्याप्त समय दिया गया। I heard them nearly more than 2 hours. Both the lawyers, they have put forth their viewpoints one hour in minimum. When both of them had nothing to say, then I reserved the order. I have
Himachal pradesh के विधानसभा अध्यक्ष कुलदीप सिंह पठानिया ने कांग्रेस के 6 विधायकों को दल बदल कानून के तहत अयोग्य करार दिया है। बीजेपी के 15 विधायकों को भी सस्पेंड कर दिया। इस तरह हिमाचल में अब sukhwinder singh sukhu सरकार तो बच गई है, लेकिन कई सवाल अभी बाकी हैं। himachal pradesh में कांग्रेस की मुश्किलें 6 विधायकों की बगावत से आगे की है। himachal pradesh में कांग्रेस के दिग्गज नेता और मुख्यमंत्री रहे वीरभद्र सिंह के बेटे विक्रमादित्य सिंह ने भी मुख्यमंत्री sukhwinder singh sukhu के खिलाफ अपनी नाराजगी खुलकर जाहिर की है। उन्होंने मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया और सीएम के खिलाफ खुलकर बयानबाजी की। उनकी मां और himachal pradesh की कांग्रेस अध्यक्ष प्रतिभा सिंह अब भी गुस्सा जाहिर कर रही हैं।
मैंने आपको कहा ना कि himachal pradesh की जनता की भावनाओं को ध्यान में रखते हुए हमने जो भी कदम उठाया, हम himachal pradesh की जनता हमारे साथ जुड़ी है, वीरभद्र सिंह जी की बहुत बड़ी लेगेसी हमारे साथ है। उनके क्या भाव थे, क्या वो himachal pradesh के लिए चाहते थे, हम उन्हीं बातों को फॉलो करते हुए हमने हर कदम रखा है। जो भी हमारी बातें थी या हमें लगा कि ठीक नहीं हो रहा, वो भी हमने बार बार उनके संज्ञान में लाया। अब जो भी बात परिस्थिति आज आप देख रहे हैं, वो बातें हमने उनके सामने भी रखी है। अब वो क्या फैसला करते हैं, क्या निर्णय करते हैं, वो
प्रियंका जी से क्या बात हुई आपकी?
हमने उनको बताया है, अपनी परिस्थिति को के बारे में उनको अवगत कराया है और कहा है कि ये स्थिति बनी है, अब you see what has to be done.
Vikramaditya Singh Himachal Pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह के बेटे हैं। विक्रमादित्य सिंह की मां प्रतिभा सिंह himachal pradesh Congress की अध्यक्ष हैं। कहा जाता है कि प्रतिभा सिंह खुद सीएम बनना चाहती थी, लेकिन 2022 के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस आला कमान ने sukhwinder singh sukhu को सीएम बनाया था। विक्रमादित्य सिंह सुक्खू सरकार में लोक निर्माण और शहरी विकास मंत्री हैं। वहीं उनकी मां प्रतिभा सिंह himachal pradesh के मंडी से लोकसभा सांसद हैं। 2022 में जब हिमाचल में विधानसभा चुनाव हुआ तो सामूहिक नेतृत्व में चुनाव लड़ा गया। पूरे कैंपेन में पूर्व मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह के नाम का इस्तेमाल भी किया गया। राज्य में ऐसी कोई होर्डिंग नहीं थी जिस पर वीरभद्र सिंह की तस्वीर नहीं थी। मतदान से एक दिन पहले पार्टी की तरफ से अखबारों में विज्ञापन दिया गया और वीरभद्र सिंह की तस्वीर के साथ कहा गया कि उन्हें याद रखना। दरअसल himachal pradesh की राजनीति में वीरभद्र सिंह का कद हमेशा बहुत बड़ा रहा है। वीरभद्र सिंह 6 बार himachal pradesh के मुख्यमंत्री और 6 बार केंद्र सरकार में मंत्री रहे। हिमाचल में कांग्रेस का मतलब कभी राजा वीरभद्र सिंह ही हुआ करते थे। इस परिवार का इंदिरा गांधी से लेकर राजीव गांधी और सोनिया गांधी तक सीधा संपर्क रहा है। दोनों परिवारों के पुराने रिश्ते की जड़ें इतनी मजबूत थीं कि जब विक्रमादित्य सिंह और उनकी मां प्रतिभा सिंह की कांग्रेस आला कमान से बात हुई तो himachal pradesh की सरकार बच पाई। बीजेपी भले खुले तौर पर यह स्वीकार नहीं कर रही है और न ही कभी करेगी, लेकिन ये साफ है कि देश की सबसे बड़ी पार्टी का ऑपरेशन हिमाचल फेल हो गया है। हालांकि बीजेपी इसमें अपनी किसी भूमिका से साफ इनकार कर रही है।
Congress ने बड़े और झूठे वायदे करके सत्ता तो हथियाई थी, डिफरेंस भी मात्र 0.9% का था, यानी कि 1% से कम वोट हमें मिला। एक डिफरेंस जो था कांग्रेस और बीजेपी के वोट में वो 1% से कम था। उसके बावजूद उनकी सरकार बनी, क्योंकि बड़े बड़े वायदे किए थे, 1500 रुपये प्रति महीना हर महिला को देंगे, बड़े वायदे किए थे, लेकिन वो कुछ पूरे नहीं हुए। कांग्रेस के विधायकों को चेहरा दिखाना मुश्किल हो गया था, मुख्यमंत्री के यहां सुनवाई नहीं थी, आक्रोश जनता में तो था ही, कांग्रेस के विधायकों में भी बढ़ चढ़कर आक्रोश बाहर आया और उनको पहला अवसर जैसे मिला राज्यसभा के चुनाव में, कुछ लोगों ने अपनी ही पार्टी के खिलाफ, कांग्रेस के खिलाफ वोट किया।
अब वो दरारें और बढ़ती नजर आ रही हैं, कांग्रेस पार्टी की फूट कलह और नजर आ रही है और जो एक लंबा इंतजार 14 महीने तक करके देखा कि सरकार में कुछ नहीं हो पा रहा, विकास भी थम गया, वायदे भी पूरे नहीं हो पा रहे, तो स्वाभाविक है कि जनता का आक्रोश ये कांग्रेस के नेताओं ने देखा कि अब कांग्रेस को बुरी तरह से जनता नकारने वाली है, तब कांग्रेस के अंदर ये गतिविधियां शुरू हुई हैं। और मैं यही कहूंगा, ये तो होना ही था और हो रहा है।
अनुराग ठाकुर खुद himachal pradesh से आते हैं। 2022 के विधानसभा चुनाव में अनुराग ठाकुर ने भी जबरदस्त कैंपेन किया था, लेकिन उनके जिले की ही पांचों विधानसभा सीटें बीजेपी हार गई थी। कांग्रेस के अंदर पनप रही नाराजगी से बीजेपी के अंदर सुनहरा मौका था। हिमाचल के पूर्व मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने तो बीजेपी की सरकार बनाने का न्योता देने की तैयारी कर ली थी, लेकिन कांग्रेस ने अपनी सरकार बचा ली। तो कांग्रेस का दूसरा विकेट इसी महीने उस वक्त बचा जब मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री Kamalnath को उनकी पार्टी ने बीजेपी में जाने से रोक लिया। खबरें थी कि Kamalnath ने सांसद बेटे नकुलनाथ के साथ बीजेपी में जाने की पूरी तैयारी कर ली थी, लेकिन कांग्रेस आलाकमान ने पार्टी और परिवार से पुराने संबंधों की दुहाई देकर उन्हें रोक लिया। महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री अशोक चव्हाण को कांग्रेस इसलिए नहीं रोक पाई क्योंकि इसी महीने मोदी सरकार ने 2004 से 2014 के बीच यूपीए सरकार के कामकाज को लेकर जो श्वेत पत्र निकाला था, उसमें घोटालों की लिस्ट में महाराष्ट्र के आदर्श घोटाले का भी जिक्र था। आरोप था कि महाराष्ट्र की आदर्श कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी में करगिल के शहीदों के परिवारों के लिए घर बनाए गए थे। इनमें से कई फ्लैट्स अशोक चव्हाण ने अपने रिश्तेदारों को अलॉट कर दिए थे। चूंकि इसकी जांच सीबीआई और ईडी के हवाले थी, इसलिए अशोक चव्हाण ने बीजेपी ज्वाइन करना जरूरी समझा होगा। तो दलबदल और विपक्ष की सरकारों को गिराना पहले भी होता रहा है और अब भी हो रहा है। 1967 से 1971 के दौरान देश की राजनीति में इंदिरा गांधी का दबदबा था। उस 4 साल में 32 बार राज्यों की चुनी हुई सरकारें या तो गिर गईं या गिरा दी गईं। उस 4 साल में विपक्ष के 467 नेताओं ने अपनी पार्टियों से नाता तोड़ा और कांग्रेस का दामन थामा। इस मुकाबले मौजूदा रफ्तार का विश्लेषण करने के लिए आप स्वतंत्र हैं। SIYASI NUKTA WITH MUKTA में आज के लिए बस इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए Shreshth Bharat.
Shreshth Bharat पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें Shreshth Bharat.